हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरा चैनल में। दोस्तों आज हम इस air rifle का ACCURACY TEST करेंगे। ये है PX120 minatour, इसका रिव्यू बनाया है मैंने, आप सबने देखा होगा। और आज हम इसका ACCURACY TEST करेंगे 30 मीटर पे, 30 मीटर्स पे, ज़्यादा दूर हम शॉट नहीं करेंगे। और मैं यूज़ करूँगा पैलेट्स, आप देख सकते हैं ये Q Y S nine point five six grand pellets है। मैंने ऑलरेडी, ऑलरेडी वहाँ पे अपना टारगेट सेट किया है 30 मीटर पे। आ, इसका मदद से मैंने टारगेट सेट किया है। ये है रेंज फाइंडर डिस्कवरी का। तो चलिए दोस्तों शूटिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम ज़्यादा शॉट्स नहीं करेंगे, फाइव शॉट्स ग्रुपिंग बनाऊंगा। ऑसम, बिल्कुल बुल आई पे शॉट हुआ। जो मेरा फर्स्ट शॉट है वो मेरा फर्स्ट शॉट फ्लाई, शायद फ्लायर निकला मेरे ख्याल से, लेफ्ट हैंड साइड पे थोड़ा शॉट हुआ है। और जो मेरा दो शॉट है वो बिल्कुल सेंटर बुल आई पे शॉट हुआ है। ऑसम। चलिए दोस्तों टारगेट पे जाके देखते हैं, आप सभी को मैं दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ से शॉट्स लगाया और वहाँ पे है मेरा, आ, टारगेट, आप देख सकते हैं वहाँ पे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, देखेंगे किस तरह शॉट हुआ है।
दोस्तों जो मेरा फ़र्स्ट शॉट है ना वो फ्लायर निकला और और जो जो जितना बाकी शॉट्स है, चार शॉट्स लगाया था, वो बिल्कुल सिंगल होल पे गया है। हम देखेंगे। ये रहा दोस्तों, मैं इससे पहले बंद कर लेता हूँ। ओके, चलिए आप देख, देखते हैं। देखिए दोस्तों ये रहा रिजल्ट, ये आप देख सकते हैं जहाँ पे ये चार फोर शॉट्स जहाँ पे क्या है वो आप मान सकते हैं सिंगल होल। देखिए बहुत, ये मेरा लिटिल फिंगर है, आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा होल है ये देखिए। और इसमें एक जो फर्स्ट मेरा शॉट था वो यहाँ लेफ्ट पे शॉट हुआ है, मेरे ख्याल से वो ये फ्लायर है या फिर मेरा हिलने का वजह से हो सकता है। और जो बाकी शॉट्स है आप देख सकते हैं, देखिए बहुत ही एक्यूरेट है। सो, दोस्तों आप देख सकते हैं रिजल्ट बहुत ही प्यारा रिजल्ट है, ये आप देख सकते हैं काफ़ी टाइट ग्रुप है। आ, मुझे लगता है कि कंपनी वालों ने ACCURACY को लेकर भी इम्प्रूवमेंट लाया है। जो पी एक्स हंड्रेड था पुराना वाला जो P X hundred classic Achilles है उस वो भी मैंने चला के देखा था, तीस मीटर में इस तरह का ग्रुप्स मुझे नहीं मिला था। शायद पैलेट्स का ऊपर भी डिपेंड रहता है ACCURACY. अभी जो फिलहाल मैं यूज़ किया आ, ये है Q I S nine point five six grams, one of the best pellet जो इंडिया में पाया जाता है। आपको ये मार्केट में मिल जाएगा, अभी अवेलेबल है इंडिया में, ऑनलाइन साइट्स पे भी आपको मिल जाएगा, बिल्कुल आप बाय कर सकते हैं। बहुत ही ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ग्रुप है। ये जो फर्स्ट लेफ्ट पे शॉट हुआ ना, ये ये वाला जो ग्रुप शॉट्स है ना वो फ्लायर निकला, शायद मेरा हिलने की वजह से भी या फिर पैलेट्स भी डैमेज था या फिर मेरा फर्स्ट शॉट है, ये फर्स्ट शॉट होने का कारण भी हो सकता है, थोड़ा लेफ्ट पे साइड पे शॉट हुआ। और जो बाकी शॉट्स है आप देख सकते हैं बिल्कुल बुल आई पे शॉट हुआ है। सो, दोस्तों ओवरऑल मैं इस air rifle के बारे में यही कहना चाहूँगा, इसका जो लुक्स, इसका ACCURACY सब कुछ बहुत बढ़िया है। आप बाय करना चाहे तो बिल्कुल बाय कर सकते हैं। अगर मौका मिलेंगे तो मैं ज़रूर 50 मीटर पे भी शॉट करके दिखाऊंगा, लेकिन मेरा शेड्यूल इतना बिजी है कि मैं मुझे शूटिंग के लिए भी समय नहीं मिलता। और आप में से कुछ लोग पूछ रहा था कि इस air rifle का प्राइस, मैंने जो मेरा जो रिव्यू वीडियो ना उस पर मैंने दिखाया है, इसका प्राइस है forty one thousand with suppressor और without suppressor thirty eight thousand rupees है इसका प्राइस। मार्केट में अभी अवेलेबल नहीं है, बहुत जल्द अवेलेबल होने वाला है। और जो मेरा पास आया है वो कंपनी से डायरेक्ट भेजा गया है, तो इससे मुझे कंपनी को वापस करना होगा। जैसे मुझे लगता है कि कमिंग जनवरी तक, जनवरी फर्स्ट वीक तक अवेलेबल रहेगा, आप बिल्कुल मार्केट से बाय कर सकते हैं, थोड़ा इंतज़ार कर लेना। सो, दोस्तों ACCURACY का मामला में आप देख सकते हैं, कुछ लोग कह रहा था कि ये बेकार air rifle है, ACCURACY नहीं मिलता। आप देख लीजिए तीस मीटर पे ये इस, इस तरह का ग्रुप्स मिल पाना बहुत मुश्किल होता है।
बहुत सारा इंपोर्टेड air rifles होता है, उससे भी इस तरह का ग्रुप्स नहीं बन पाता है। ये इंडियन air rifle है, अभी काफ़ी आगे निकल आया है इंडियन air rifle manufacturer भी, और खासकर जो PRECIHOLE company है उस, उसको मैं बहुत बहुत तारीफ़ करता हूँ, बहुत अच्छा air rifle manufacture करता है। सो, दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह बने रहिए मेरा चैनल में, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और इसी तरह मुझे ढेर सारा प्यार देते रहना। Thank you so much.